असलाम लेकुल स्टूडेंट्स आज हम मैथ का पॉर्शन तो हमने कर लिया था आज हम जा रहे हैं एक्सेंट सबसे पहले आज हम परने जा रहे हैं स्कूल टैम डेबल इसको कैसे बनाना है जैसा कि आप इसके दर दे सकते हैं यह हमारे कालम है और इनको हम रो कहते हैं लेकर यहां पर बाक्स बने हुएं बहुत सारे इनके अंदर हम लेक सकते हैं जैसा कि यहां सबसे पहले आपने लिखा हुआ है स्कूल टैम टेबल तो यहां पर जगा बहुत छोटी है लेकर स्कूल टैम टेबल में लिखा हुआ है ब को जो यही मचज ऐंड पर अप्षिन नहीं होता च्टिफ यहां कि अब शृबएbon. तूब वहां इसका उपनाप को पिंटर को मारण मारफ च्लिक करूंआ होता इसके कि अब यहां कुछBC tossa कई करें के लिख को जोएगारades. फिर यहां क्लिक करना है कि उसी तरह इस के पिटल ए यहां से आप साइब बढ़ा कर सकते हैं अब इसके बाद डे पिरिड लिखा हुआ है स्पोस करें अब देख रहे हैं जो हमें लिखा है तो यह जो बाक्स है इसे एकसीट कर गया है भड़ गया है तो हम क्या करेंगे उँपर देख रहे हैं जहां प्रोक्षा है तो हम इसको यहां से बढ़ा भी कर सकते हैं इसके बाक्स को और चोटा भी हम कर सकते हैं इसके बाद इसी तरह हम लिख लेंके हैं वर हम इसे खेलिंगे रीज़ु ले पर हमने इस एंयरिया को स्लेक्त करना है अर डिए को ड्चपन के बाद न हो आना है मैं कहा रहा हैं जहां पर सकते हैं ते एसा हो म arts पर पेज बढ़र लगाने के लिए हम क्या करेंगेब सब को उल्य करें हैं च्छोड शोड़े बाक्सि में और चाह लाए है सबसे पहले इंपने लाएं साथ बागर झार सकते हैं तो यहां आप हम फ़र्मूला लगाने जा रहे हैं, और हम फर्मूला लगाएं पढ़िए जहाँ लगाने जा रहे हैं अब सिसे पहले है आफ ने इसको इस Genyải भुना लेना है हुंकि इसको इस क本े न पर बना लेना है यहां पर फरुमूला 먹 है हमारा यहां पर लगेगा आफ यहां पर बाट डिसकाउं आफर eh आफार है ।पki ने कुछ चीज़ें परचेश की हैं ने तरें हैं दिनिक बने कूछ हम जो हम क्огप क्यबुम करते हैं तोह को जासे कि लगने से पहले हमने जार प्रड़ना के बाद हमस्प्राइस को सलेक्ट करेंगे और मल्टीप्लाइ कौन सा मप्रून सा हमने हमने मर्टीप्लाइक लिए हमने हुए ठीक है तो हमने क्या लगाना है फैस्टायyg sait तो सबसे पहले क्या लगाएंगे हम एको लगाएंगे अब जितनी चीज़ किए हमे इसको इसको इसके बाद मुल्टिप्लाइब बृटिप नियुख वहरा है तो इसको 1 से multiply कर दिया और इसको इंटर कर दिया इंटर करने के बाद इसको हम यहां खेंचेंगे इस black color के plus का sign है white आये तो खेंचने से कुछ नहीं होगा तो कौन सा है black color का अगर इसे खेंचें इसे भी कुछ नहीं होगा या तो सेम आएगा हमने black plus का sign है तो इसे जब हम खेंचेंगे तो यह सारे automatic में हमारे multiply हो गए है इसके बाद discount rate 25% दिया हुआ है अब percent में तो दिया हुआ है लेकिन अब हमने currency में निकाला है कि discount 50% जो दिया जा रहा है वो currency में कितना बनता है आया कि 100 बनता है आया कि 300 बनता है कितना बनता है percentage में तो है और currency में निकाने के लिए हम simple equal लिखेंगे sub total select करेंगे तो इसको हम multiply करेंगे किसके साथ 25% के साथ multiply करेंगे sub total को 25% की जहां पर value आ जाएगी हमारे पास इतनी बनती है इसी तरह इसको भी हम खेंच लेंगे अब total निकाला है sub total इतना बना था आप देख रहे हैं और discount कितना दिया है 749 तो मतलब है इसको इसमें से में manage करना पड़ेगा तो इसी तरह इसको भी जहां से खेंच लेंगे जब black color का plus आया है तो इसी तरह यह कर लेते हैं कुछ students कहते हैं sell discount rate का इसके हमें समझ नहीं आई इसको मैं मजीद details साथ आप बता देता हूं suppose करें एक value है हमारे पास 5000 एक बंदा कहता है कि 5000 का 5.5% मुझे निकाल के दें क्या बनता है यह एक फार्मूला है अगर 5000 का 5.5% हम value निकलना चाहते हैं तो simple इसको जरब देंगे किसके साथ इसके साथ जरब देंगे 5.5% के साथ 275 आगया इसी तरह जब हम संब टोटल को 25% साथ जरब देंगे 25% की value आजाएगी simple फिर उसके बाद discount हमेशा manage होता है और सब total manage discount करेंगे तो यह values आजाएगी उसके बाद फिर आपने क्या करना है सब को select करके यह all borders कर देना है ओके इसारा all borders आजाएगा इसके बाद बाटा discount offer भी हमने कर लिया है इसके बाद हम जा रहे हैं employer timing में इसके बाद कर लेते हैं उसी तरह Monday अगर मंडे को अगर हम जूख लें देख रहे हैं मंडे को simple खैंच लें तो सारे आजाते हैं लिखने की जुरुवत नहीं पड़ती अगर हमने सब में मंडे लगाने है तो फिर कंट्रोल करके आपने सको खैंचेना है तो सब में Monday आजागा बगार कंट्रोल के खैंचेंगे तो बिल्तपी के साथ आएंगे Monday, Tuesday, Wednesday अगर January, February, March तो सब इस तरह का आ सकता है आ ईसको स्लाड़ दरएज़ है और सितरह नहीं हम सबस्य पर मुझे के यह टीदवाने के कर रह ख़ें मैं प्लाजमने कर्ते हैं किसित पर हम ड़ा दवातो आएंड पालब यह का अफक्य ने मतलब इन पर यह सdern को हम से अजो एतने बजे आए और आउट आइआई तो सबस् जो आउत जाएंगे। यहाँ हमारे पास नहीं पर जाएंगे। फर्मूला क्या है? मैं वह को बता देताओ फर्मूला जी है कि OUT time MANS IN TIME उसको INTEQ कर देंगे ये सारे हमारे पास आ जाएंगे फर्मूला इसने 9 गंटे काम किया क्यूंकि आठ बजे आया और 5 बजे गया क्यों दो इसके पांच गंटे का मतलब लंच टाइम जो मैं करा और ये अवर टाइम है इसमों तरी अज़ा हमेशा जमा होगा टायम में अब छाहरा है इसजी जो इसके बाद ये करें रायं करता हैं इसके ठाइम जैने के कावने करता मुझा करना भागान प्लस didhal करेंगे सारे भी एरा करें आजया को दीनगे यूँ इन आजने के बाद ञाद में पूरे एलरे को सलेट करके आल बार्टर बार्टर कर देना है मड़दर इसके तरहना ही, इसके बहुत आपको हों समझआ रहे हैं। इसके बाद राएं के बहुत हैं। हम जाते हैं। स्कूल एक्सम्ट की तरफ स्कूल एक्सम्स भी है । स्कूल टम्ट BS Marie की है सबसी पहले है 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 सबसे पहले हमने टीचर नेम लिखने हैं जो भी है इसके बाद यह ने मैंशन करनी है इसके बाद इतना पेकिया गया इनको इतनी इतना पेकिया गया था तो इनकी रिमेंग क्या होगे जीरो हुआ इसको वरा मां करने जा रहे हैं तक सिकत्फ़ हरा है इसको कैसे करना यह पहली कर लेंजान कोशनी है थालिए हुआ हुआ है करो अभले इसको अ किकुछ भाइnam के लिए विख साथ हे लिए नहीं रहें। इनकेस अगर हम इसको पांच हजार कर देते हैं तो देखें रमेंधिंघग 5,000 हो गया है अगर पूरी सरय भी पेझ कर देते हैं कि हम आप देख रहे हैं यह सारी जिरो हो गया है वह सितरा प्टेट हम करेंगे एलेक्टिसिटी इसकी बिल का मैंनिक निकालेंगे अलेटिक बिल और मैनिस इसका प्टेट पिरगेовых यहां पर बीव 화िल रिमीनिंग करेंगे अभी हमने खी और मैंनिनक हम्ने को प्टेट करेंगे अब सबसे पहले यहां पर अब हम अपना तोटल एक्सपेंस निकालना चाह रहे हैं तोटल एक्सपेंस के लिए हम क्या लगाएंगे एक्वल के बाद हम क्या इसमाल करेंगे सम यह आगा तो इस पर हम क्या करेंगे डबल क्लिक करेंगे यह जो डबल क्लिक किया इसको डबल क् देख देखिए हैं तो पीछे वाले हमारे सेलेक्ट हैं बिल्टिंग रैंट भी एक्सपेंट है और वाटर भी एक्सपेंस है इसी तरह हमने इसको ब्रैकिट को लोज किया जिए तो एक लाग छपन हजार हमारे यह आया है इसी तरह हम equal sum करेंगे total paid का भले खाली हो जब को खाली select कर लेंगे कोई इशू नहीं है जब कि अगर value डालेंगे तब इसके अंदर changing आ जाएगी यह भी zero है total paid अभी तक कि कुछ पे नहीं किया इसी तरह equal to sum हम लगा रहे हैं equal to sum लगाने के बाद total remaining remaining मतलब यह है कि हमारे remaining है अब हम उसको select कर रहे हैं remaining को select किया आपर control press किया तो कि यह remaining और यह remaining सारे remaining हमने क्या कर लिए select कर लिए और इंटर किया अब total paid हमारा zero है expense भी एक लाग शपन है और remaining भी तक हमने किसी को पे नहीं किया अब यूँ हम सब को pay करते जाएंगे देख रहे हैं remaining zero हो गया और यहां पर भी फार्ट आना शुरू हो गया है लेकिन जब हम सब को values दे देंगे जितना इसको पे करना था जब हम पे कर देंगे इसको जितना करना था तो क्या हो जाएगा इसको हम पे करते जा रहे हैं आप इसको देखते रहें यह कितना है पक्ची00 chosen और यह कितना है पंच हजार इसी तर सब्राग कितना इसी तर यहां बिल्लेग्र में कितना है structure'd हजार यह भी हमने पे कर दिया कितना है जोब पेसे अब हुआ, प्रॉच भी गश्वाट अब खंदे हु अब क्या हुआ यह लगजके लगाएंगे, मुझा इसकी पहले लगाएंगे कंट्रोल प्रेस करेंगे, इसी तरह पर इसको सेट करेंगे, फिर इसकी तरह इसको स्वेच करेंगे, बतलब सारा अए इसलीयखा अभ साथ आप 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 आल बार्टर लगा सकते हैं अब अलगा लगाना चाहें थातऀ을 हको स्कूल एकस्पन्स बार्स को पर हम इसके बार करने जा रहे हैं रेस्टरेंट अब हम जोंग कर लेते हैं तो इसी में भी salary है, paid है, remaining है, बिल्कुल उसी की तरह सेम है, तो सबसे पहले यहां पर भी हमने क्या किया हुआ है, अगर आप देखना चाहें तो यहां remaining में हमने क्या करना है, formula लगाना है सबसे पहले, यहां इक्वल, इसको इसमें से manage करेंगे, यह बुक में जिस तरह है यह उस तरह करना है, क्यूंकि उस बुक में सखली ज्यादा है, और paid कम दिया गया, इसी तरह यह 25,000, पेड कितना है, 25 है, सबसे पहले यहां से निकान निकाला हुआ हुआ है, total, यह total हम कैसे निकालेंगे, यह बुक में सबस्क्राइब करेंगे, वो कर रहा है कि चिकन 1000 उपय केजी है, और कितने केजी लिया किया है, 50, मतलब है कि 1000 को 50 से हम क्या करेंगे, मल्टिप्लाइ करेंगे, जरब करेंगे, इसी तरह इसको select किया, जरब इसके साथ के जरब दे दिया हमने, 50,000, इसी तरह हम खेंचेंगे यहां तक, पर इस सेंटर में आ रहे हैं क्लिक करके, गलीट का बटन दबाते जाएंगे, की बोड पे, यह हमारे काम के नहीं है, जो ह इसके नहीं तोटल था, और मैनस पेड, इसी तरह हम खेंचेंगे, यह भी सारे आ गया, जो जिरो वाल हम को गलीट करते जाएंगे, की बोड के लिट का बटन है, इसी तरह यह सारे आ गया, इसी तरह रिमेनिंग है, जहां पर भी हम फर्मुला लगाएंगे, रिमेनिंग मे टेलिफून बिल्ड मैनस उसका पेड, यह भी आ गया है, और यहां पर भी हम फर्मुला लगाएंगे, तो बिल्डिंग रेंट जितना ता पच्चीस हजार पे किया गया है, तो यह आ गया जिए इसको इस तरह करना है, अब यहां पर, यहां पर सेम, जिस तरह स्कूल एक्स क्या था, सबसे पहले हमेंए एक्सफर्अ करना है, सबसे पहले हैं, हम क्या लगाएंगे, यहां पर, तो ब्रैकेट क्लोज शिफ्ट से अब इंटर करें चीक है यह आगा है तो अब हम सम करेंगे अपने तमाम पेड़्स का इतने भी पेड़्स हैं हम उन तमाम क्या करेंगे सम करेंगे अपैड का सुलक किया करने के बाद पिर क्या करना है कंट्रोल प्रेस करना है और इसके लावा कॉन रह Monte है यह पहलें है और इसके लावा यह पेड है अस सबते हैं इसको सपफि़ यह हमारे पास आगया हैं यह मेन कौन रिमेंट कौनक ostat कर दिया इसके बाद यह remaining है इंका भी हम ने Sum कर दिया इसके बाद यह remaining है अभी olsun पिशा और इसका भी सम और इस का भी Some और इसी तरह bracket close और रंट्रण डरेंगे स्धुन Sauce गया रियुक्स जो के इवे हमने उन का दे नार्जार अ मैनमियं के portrait कर देंगे इवलेगे मात कि टै अब रस्टूरेंट वाला भी हमने कर लिया है अचिए इसके बाद आब हम करने जा रही है स्कूल डेट Sh겠지만 झाएस से पहले सी अतरर आपने सन बना लेना है इस सब पहले त्याप्त को दूप्ति हैं यह भी हमें गिवन है उप्टेन मार्क्स का फर्मूला सिंपल है इको लगा आके इस तो पर्सेंटेज का फर्मूला लगाना है सिंपल पर्सेंटेक किया फर्मूला होता है करेंगे मल्टिक्लाएं हंड्रेट और इसके अलावा डिवाइड बाइं डूटनल मार्क्स कि पर्सेंटेज आविसंपल इसको खेंच लेंगे और इसमें तो सबसे मुश्किल फर्मूला है वह है इसका ग्रेड ना को बता लेता हूं यह पूरा ग्रेड का फर्मूला यह का फ है ग्रेड का फर्मूला मैं यहां आपको लगा के लिखाने की कोशिश करता हूं ग्रेड फर्मूला यहां पर लगाने की मैं कोशिश करता हूं आपको ठीक है ब हम ग्रेड का फर्मूला करने जा रहे हैं ग्रेड का फर्मूला सबसे पहले इस फर्मूले को आप देख रहे ह जो हमने हैं नहीं लगा घालगा वा फॉर्मूला ये फॉर अचय और बड़नोन के लगा एक लिए को से इस पर्मूला फ़र्मूला को एब अब सब्सक्राइब जoqu Saraade परसेंट सेलेक् सुलेक्ट करना है इसके बाद हमने साइन लगाना दो ना को साइन लगाना है उसके बाद हमने क्या लिखना-ए एटी डाल देते है एडियू हमने डाल उय है फिर हमने क्या लगाना है एक कौमा लगाना है फिर शिफ्ट से डबल कौमा लगाना है और यहां पर हम इसको मेंशन करे देते हैं a-grade इसी तरहाँ डबल कौमा डबल कौमा के बाद पिर फिर single कौमा लगाएंगे कि अगर 80% वेली ऊंपर हो तो आगर क्या आएगा अगर युट कॉणिष्ट लगाने के भाद किर हम करेंगे पर फिर हम पर स्यलेक्ट करेंगे पर स्यलेक्ट करने के बाद प्र ग्रेटर देन साइन लगाएंगे और इसको रख देंगे 700 20 टिरकोमा लगांगे शिफ्ट से डवल कॉमा इसको हम कर देते हैं फिर डवल कॉमा इसके बाद पिर सिंगेल कॉमा इसके बार फिर सिंगल एक ट 되지ड you can आते हैंिस अ मेरत फिर परॉन चेज्ट करेंगे कहो सेंटेज्ट किया और परसंटेज्ट करने के बाद हम यहां क्या लगाएंगे वैल्यू ग्रेटर थैन हम लगाएंगे 60 तो यहां पर भी एक कॉमा और इसके लावा डबल कॉमा तो इसको हम क्या कर देते हैं स्पोर्ज कर रहें सी मेंशन कर देते हैं करें सी मेंशन कर in the ion कि फिर हम धाल ऩर याई हमें स्पोरफिर हम जड़ाएंगे इस तो अफर में दोबारा इफ लगाएंगे कि असी तरह अब जितने चाहें इसके अश ज़न है हमारा इसको बनाने कोशेश करते हैं इसी तरह यहां पर भी हम पर स्टेट करेंगे पी से असल में जूम किया हुए इसलिगे वह ना वह स्लेक्ट नहीं हो पा रहा अब की बोड सीवी लेख सकते हैं पी सैवन यह नहीं है अच्छा इसके बाद गेटर दें 60 था तो फिर हम लगाएंगे डिटर दर इसके बाद अब हम लिखेंगे 50 अ खल कैम एक्ले extend विखान कर रहे हैं इसके बाद पिर हम less than कर देंगे less than तो 50 हम कहरें कि 50% से बिश्टूर्स के मार्क्स कम हैं यह फिर कौमा लगाएंगे फिर डबल कौमा कि वो fail हैं हमने fail की condition लगा दी यह जिसके दिस्टुडेंट की लिमार्क से कम होंगे तो वो फूदेंट क्या है फेल है इसके बाद आपने क्या करना है ब्रैकेट लगानी है इतनी कंडिशन्स अगया है यह फिर लास्ट में ब्लैक हो जाए तो ऐसे समझें कि आपके brackets complete हो चुके हैं, तो इसके बाद आपको क्या करने जा रहे हैं? इंटर करने जा रहे हैं, देखे हैं, इंटर किया है, तो भी-grade क्यों आया, तो हमने कहा के अगर 70 से उपर हो तो बी आएगा 80% से पहले तक तो इसलिए ऐसा हुआ है बाकी को भी हम देख लेते हैं कैच की कि यह क्या गया है सी सिस्टी से उपर हो तो हमने का वो सी आएगा और से पहले ता इसी तरह करदिशन आप अपने मर्जी से भी लगा सकते हैं इस तरह ग्रेट का भी आप बना सकते हैं अब ग्रेट वाला भी हो गया है हमारा स्कूल जल्ट शीट का भी कर लिया है स्कूल एक्सपेंस का भी हो गया है अब हम जो करने जा रहे हैं एक गार्मेट्स फैक्टरी अब हम गार्मेट्स फैक्टरी वाला करने जा रहे हैं गार्मेट्स फैक्टरी वाला करने जा रहे हैं गार्मेट्स फैक्टरी वाला करने ज बाक्स की जगाँ चोटी हो तो आप इसको यहां से पड़के बढ़ा कर सकते हैं जितनी हैं उसके मताब़े कि इसी तरह हॉस्टेंट पी डालेंगे इमेडिक अलाउंस भी डालेंगे और गरास सेलरी अब यहां पर जो फर्मूला है वो सिंपल गरास सेलरी में लगेगा ओके आपकी सेलरी पच्पन साह है और उसके अलावा डेरनेस इलाउंस यहां मेंशने सेलरी में जमा होता है आपको पता होना जाएगे अगर आप गुर्मन इंपलाई हैं तो वहां हॉस्टेंट पी आपको मिलता रहता है मतलता पांच सो ह वैल्यूज आपको जमा होंगी तो इसके दो मेंसे हैं सबसे पहले से करते हैं तो जिसको हम देशी तरीका कहते हैं इसके बाद प्रोफेशनल डेमें इसको करते हैं सेलरी इकोल लगाया पेसे रिका लिका हमने तो हमने जमा लगा जिपने इसको ऋड़किया यह बी मारा मैंने सकति त्वात दास भी हम तो होग कर दिया से बालै तो जड़ा जासे उसम्पल आ देशना है जलक्ट होगा ठाजा एक न्यूब फिरा से नहीं दे़िए यह के बाद फिर जमा इसको स्लेक्ट किया है के बाद पिर जमा इसको स्लेक्त किया है और इसके बाद पहुंद से आप में यहाद एक प्लावाल्च नगाने घुमा हो जाती है एक्वल लगाया सबसे पहले हमने बेसिक सेलेक्ट किया फिर प्लस फिर अलाउंस फिर हमारा हाउसरेंड और फिर मेडिकल इलाउंस ओके फिर मैनिस मैनिस टोटल डिटेक्शन आपने करना है इसको इंटर करेंगे तो इसको आप खैंच लिए जूम करने के बिदा से यह नहीं अगर को पर आरा रहा था वैसे इसका कोई मसला नहीं आथा अगर हम इसको प्रोफेशनल फार्मूले से करना चाहें तो प्रोफेशनल वाला जाएंगे इसके बाद एस यूम करेंगे तो इसमें क्या होगा गरेक्षिक के उंपर हम चार वेल्यूज को हमने स्लेट कर लिया इसके बाद इसको ब्रैकेट क्लोज और मैनेस्ट टोटल इडिक्शन कर लिया ठीक है ना कोशिट करें ये प्रोफेशनल वाला फामुला इसमाल करें इसमें कुर्यासी ज्यादा है और ये जल्दी हो जाता है क्योंकि गर्मेंट फैक्टरी का भी हो चुका है अच्छा अब हम करने जा रहे हैं सेलरी अब हम करने जा रहे हैं सेलरी शीट अब हम सिंपल करने जा रहे हैं सेलरी शीट तो सबसे पहले बेसिक पे हमारा इतना है बाराँ हजार बेसिक पे है तो यहां पर मेडिकल लाउंस जो है ना कितना निकालना है यहां पर बाराँ परसेंट निकालना है और हाउस रेंड 6% और यह है 4.5% और यहां पर सिंपल एक फर्मॉला लगाया गया है आखिर में इंकम टेक्स ओके यह जब आप बुक में इसका कुश्चन गिवन है तो वहां आप इसको इसली समझ सकते हैं तो मेडिकल लाउंस माँ बारा परसेंट है हाउस रेंड 6% है औ हम इसके मताब इसको करने की अभी हम कोशिश करेंगे अब मेरिके लाउंस का हमने क्या निकालना है 12% सबसे पहले इक्वल 12,000 को स्लेक्ट किया तो मल्टिप्लाय आपको पहले बताया है कि अगर किसी भी चीज़ का कुछ परसेंट निकालना तो सिंपल डेक्ट उसको इसको multiply कर देते हैं 12% के साथ इसको क्या कर दिया है multiply कर दिया ये 12% के वैलियों झालगी कितना है हाूस इस है कि इसको 35% के साथ एसी तरह इसी तरह यह बेजार अब हमने net पय नेकालना है नेट बें में फर्मूला गिए थे स्लेक्ट करेंगे फिर प्लस अब आखिर वाला जो है न वह जागा मैनिस इंकम टेक्स वाला मैनिस हो जाए रहा है जिए इसको खैशेंगे यह बी हमारा हो जाएगा यह बी सिंपल है यह फिर बी इतना मुश्किल नहीं है लास्ट टायम य एजुकेशन डिपार्मन्ट के टेस्ट होगे थे उसमें यह पुशन आए हो था एग्जैक्ट सेम तू सेम इसके बाद अब हम करने जा रहे हैं पिविट टेपल तो इससे पहले आपने यह सारे नेम लिख लेने हैं डिपार्मने हैं सेल 2016 एंड सेल 2017 तो इन दोनों को सिंपल कर देना है यह सिर्य heißt में इसरों पर सेल 2017 और 2016 को आपसमें जमा कर देंगे देंगे तो जिसस्में कर देंगे तो सिंपल और बहुत जिसके बाद कर लिया और अब हम आ रहे हैं बैंक पास्बुक में सबसे पहले आप यह करें कि यह लिख लें यह लिख लें यह लिख लें और डैबिट भी आपने खुद लिखना है और क्रेडिट भी आपने खुद लिखना है यह वेल्यू सारी आपने खुद लिखनी है और जहां पर एक और वेल्यू होगी इंटरेस् 500 और इसके लावा डेविट का बैलनस और इसके लावा कैरेट का स्पार लगा में विन्परांव को का मुझा लेएं- Qo Yakum है कि आपके काउंट में जब पैसे जमा होते हैं तो वो क्रेडिट में आते हैं जो पैसा आपके काउंट में जमा हो रहा है वो क्रेडिट है और जो पैसा आपके काउंट से निकाला जा रहा है चाहे एडियम से निकाल रहे हैं चाहे किसी दूसरे काउंट में शेयर कर रहे है जो दोनों सुजुञतों में आपके काउन्ट से पैसे जारहे हैंि तो होå치 विहां पर एक फॉर मल हैजuç सबसी पछल हम ने इकूल लगाया तो सबसे पहले जो प्रिवियस बैलन्स था तो हमने इसको क्या किया है स्ञेक्ट किया Championship कर ला तो सबसे पहले यह क्या है यह मारा प्रीविस बैलंस है इसको हमने स्लेक्ट ही है प्रीविस बैलंस को स्लेक्ट करने के बाद आपको भी बताया है मैंने क्रेड़िट हमेशा आपके पैसे जमा होते हैं जमा क्रेड़िट ओके जमा क्रेड़िट क्रेड़िट क्या हम लगता है पर वाले को नहीं कहाँएंगे तो देखने सारा गलत हो जाएगा ओके क्या हो जाएगा सारा गलत हो जाएगा तो इसी तरह आपके एकाउंट में जो भी पैसे होंगे वहीं आ जाएंगे रिकार्ड के मताबिक खुद डेबिट करेट करते गा और प्रिवर्स बैलन्स के साथ अच्छा बैंक पास बुक स्टेटमेंट भी आपका हो चुका है आप इसके बाद हम देखते हैं यह भी हो गया है स्कूल जैल्ट शीट भी हो गया है सेल्ली अगर स्टुड़न भी हो गया है मंतली लोन और इंस्टालमेंट हां कुछ रह गए हैं तो इसके पर अच्छा है अच्छा ओके ओके तो अब सबसे अब हम करने जा रहे हैं इंस्टालमेंट ओके इंस्टालमेंट का क्या मतलब होता है इंस्टालमेंट का मतलब यह होता है कि जब हम कुई भी चीज किस्टों पे ले उसको में इंस्टालमेंट कहते हैं ऑच्छा कैश और किस्टों में क्या जादा देनेंगे हैं किक्साइश मैंत शे महने किस्टों पर किस्टों पर लेए है। यह सने 17% अब सबसे पहले हमने नकालना है कि f0000-17 पर और और एड़ करें तो यह कितनी है इसकी किमत बनती है तो हम स्वेड़ करते हैं सबसे पहले हम सिंपल लगाएंगे इसके बाद 31,000 हम सेलेक्ट करेंगे तो इसको मल्टिप्लाइ करेंगे किसके साथ 117% के साथ क्यों यह भी मैं को समझाता हूं 38,000 खुद 100% वैल्यो है अगर हम इसको 100% से मल्टिप्लाइ करें 30,000 के से करें 100% खुद देखेंगे पूरा 38,000 खुद तो पूरा खुद है यह क्या है बतलब हमने 17% 30,000 का और भी दे रहे है तो इसलिए हम इसको 117 से मल्टिप्लाइ कर रहे हैं 100% के वैल्यों भी आ जाएगी 17 और भी आ जाएगी बजाए डबल फर्मूला लगाने के ओके देख रहे हैं यह रख आ गया है इसके अंदर अगर हम सिर्फ का 17% निकालना चाहें तो तो सिर्फ यह आएगा 6460 तो इसके बाद फिर हम इसको जमा लगा के इसको भी जमा कर दें यह भी हो सकता है लेकिन यह लंपा चोड़ा फर्मूला है इसको एक सुसतरा से करो कि हैंट्रेट परसंट तो वो खुद एठसी सार पूरा है तो और एक सुसतरा से करेंगे तो ड्रेक्ट यह आ जाएगा आइधिंक यह समझ आ गया आपको इसकी बाद एडवांस है जिए हमने खुद लिखना है जिसना कस्टूमर एडवांस देगा तो यहाँ मने फाल मुला लगाना है चहे मुने के किस्ते हैंच और सी मू mahdने के किस्ते ौडवांस देग dann को वैंठोडी में किस्ते कहने है और चार सुसुर्द चेस करेंगे तो मैनस और एडवांस है टो और 20 cai Over hwn Advanced थिया सावर इसमेस किस्टें वारी customers फियसंदेंगे एक मेहनी की किस्ट आजाएगी जर बारَّ हैं जा जा करते हैं जा हमरी किस्ट आगी महेने की इतनी बनती यह यह इतनी बनती साथ इस्टालमेंट को मल्टिप्लाइमंट के साथ और जमाएडवांस यह फिर मुला भी याद रख लें पेड़ गा जब इसको खेंचेंगे तो यह सारे पेड़ा रहें इतना यह था यह सारे हमारे पेड़ा गए यहां पर ज्यादा इसलिए आ रहा है कि यहां पर दो है आगर इन सब को जिरो कर ले तो पेड़ इतना आ रहा है ओके जितना एडवांस था अब हम रिमेने में फर्मूरा लगाते हैं मैंने करता हम लाए एक्वाल सेसिवले हमें पिने काम बिला था टोटल यह तो टोटल 460 कि मैनस और पेड़ इसको इंटर किया इसको इंटर करने के बाद इसको इंटर किया इसको इंटर किया इसको इंटर किया इसको इंटर कि बाद तो हम इसको यूँ खैंच लेंगे ओके देखने यह आ गया है रिमेने कितना अब स्पोस करें अब हमने मन्त यहां पर क्या करने है कर पूद्ञेरी में देखने हैं लो καई परने किसी क्स भी किस विजम लें है और सब्कुत देखरोंने के अंदर 5े किसी जमा करें लेगा लगा तो सिफिर्वर्व जब जून 강ा रहा खर हो तो पेड़ पूरा है और उसका रमेनिंग जीरो है यह आप देख रहे हैं यह देखने हैं सारे क्या हो गए अब सब के हमने छेट ची किसमें पूरी कर देखने हैं पेड़ पूरा हो गया और यह है मतलब इंस्टाल्मेंट का इसको करने अगर इसमें कोई इशू आ रहा हो स्टाब मुझसे राता कर सकती हैं वड़से के उपर ऐा हुए अभी कर लिया अब हम करने जा रहे हैं मतली बैंक लोन इंटरिस्ट हम इसको करने जा रहे है तो सबसे पहले लोन इमौट बताया रहा है कि 4 लाक दिया जा रहा है और पांच लाक और शे लाक है टोटल ओन दि और यह दो साल पर वापस करना है और यह इंटर्स्ट लगा हुए जादा देना है पांच लागा पांच परसंट और 6,07,020 बाटा कितना है है। फिलाहिए के बाद हम इसको सेलेक्ट किया जिए लोंन इमांट था और इसको मुनिपिला किया छी परषेशनET लिए झाले सेहे रपेंगे तो छी परश्टंट की वाया जा इसे तरह सब ठीन हुआँ चैन्गे तो इतनैं मत्लिया आप 4 मापस कत्ना करना है 4 Twitter 21,42 पांच लिया था, कि अमने नहीं पाइक्लमाइक टेनगे चार वापस करना है नहीं सपान गया है, पांच लिया था टेन लिया था, जिर कतना लिया था लकूंद हो ता आद भी परबात भूल इलिधोन पाफिट लिए से बले है monthly amount हमने निकालना है monthly amount किस बले क्या है simple चार लाग था अगर हम इसको divide करें तो 36 किसने बनते थी तो एक इस इतनी बनती है monthly amount कि ओके अब इसी तरह monthly interest की भी हम किस निकाल रहे हैं तो इंटरस्ट इतना बना था और इसको भी हमें 36 पे divide किया अब इसी तरह अगर इन हम दोनों को जमा कर दें with interest, without interest हमें किस निकला है और ये with interest हमें किस निकला है फिर इन दोनों को जमा किया है हाँ अगर अगर अब हम चाहें तो हम direct monthly pay भी निकाल सकते हैं और मैं बताता हूँ कैसे है हाँ तो simple equal लगाएं आप ब्रेक्ट लगाएं तो इसको select करें चार लात और सूच कितना बनता है चौबिस हजार इन तोनों को ब्रेक्ट में बंग करके अगर 36 पे तक्सीम करते हैं तो तब भी आप इसको ड्रेक्ट निकाल सकते हैं में फिल्पे को यह समझाने के लिए था तो monthly loan interest की भी आपको समझ आ गही है हुआ अच्छा आप हम करने जा रहे हैं का आप अघ्यार मैटियल अच्जी आप आम करने जा रहे हैं आप ट्रांटिय एलाव हम पर अजा था भाह भी है तो सबसे पहले आप लोग नहें पिस्या निक हैं हैं भोक्स में गियदा दसलिक हाँ है इसकी यहां गर्मूल के लगाना है यह ships अफे विंच करना के लिगाना है तो ग्हां भी किया और नहीं तो बार्मूल क। गर्मूल स्व Imperator की जे कमें देती है वाइए उन्रिक लैना ही जे नहीं पर I Krimdi credit यह की तरह पर हमने इक Pan लगाना है इसको स्लैक्त करना हूं कि हए है कि हिसवह के लिग लगा करें तो उस्षे क्या होगा ? है इसके बाद आपने कहा नहीं कंडिशनल फार्मेटिंग में यह उपशन देख रहे हैं यह हमने ग्राफ लगा लिया है लेकिन हम चाहते हैं कि बस सिर्फ ग्राफ है यह वैलियूज नहीं आया किसमें पांच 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 के वह अलड़ी यहां आ चुकी है तो हम किसमें आएंगे मोर रूल्स में मोर रूल्स में आये तो हम यह क्लिक किया शो बार उनली शो बार उनली पर क्लिक किया तो अब हम मरसी है अब हम जो कलर जहां इसको देना चाहें सपोर्ट करें हमने यह कलर दिया इसको लोके कर दिया जिने सिर्फ ग्राफ बन गया है अब हम जो करने जा रहे हैं हमारे अब अटेंडेंस शीट सेलरी और डैरी फार्म यह दो रह गए हैं और बाकी हमने सारे करने हैं अब यह शीट बहुत बड़ी है इतनी बड़ी भी नहीं है सपोर्क ने जहां से अबने शो किया यह सारे अबने से डेने है यह यह इंडेंडेंस शीट सेलरी है यह चिए भी चाहुंडे कर दो जाएं किया है पत्वाइब करें, मैं इसको ख्रते हम जा लेंगे। इसक्तर अब चाहिए अब जब करता है। इसको ने किया करना है, इसको लिए घाल है। तक बहुत यह आठेज करना है। आप गयाजाए, इस सारे प्रिषियों खेंचेंगे tuh 18- इस्रीत आपने के बाद अब हमने को करना है। हम कि कि वहाsal कि कि दिख Marshall होगा भट आपने मरेज़ से लिखेंगे मेंख लेंकने क्या निकालना है प्रेज़र दे निकालना है तो यह इस वह क्या करिएंगे ऊच्छित का इस का क्ए क्या जहां से शुरू है इसको हम ले जाएंगे 1 1.5 पक्षिए 1 से मिल मुला लेदन स्टैंड़ सब और 30 पक्षिंस और अगे case को सलेक्ट नहीं करना मैं हमने क्या लगाना है कौँम हमा लगा यदे के बाद इस रो में कोई प्रिजेट कर सकते हैं कि इस धोंगे तो सारे हमारे पास प्रेसेंट का तो साथ ऐला को वे 방भा टाया को जुछेएं हम 31 से स्टार्ट करेंगे इसको खोड़ना नहीं है यह आठ पे लिया है यह जाता रहेगा और बहुत आगे चला जागा दो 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 पर पीछे लिया है यहां तक सेंटे तक पिर वापस जाएं अब हम एपसेंट निकालना चाह रहे हैं तो कॉमा और कॉमा लगाने के बाद आप इस बाद आहिता है और आपस curator करेंख जाता हैं frozen नहीं करेंगे और एफसेंट गेजि करेंगे तो सारे एपसेंट हैं इसको खोड़ना आनसर साई सब्सक्राइब करें आपको कहीं महीने में 25 दिन जाना था तो 20 दिन तो प्रेजंट हुए और 20 दिन आप एपसेंट हुए तो मतलब यह हुआ अगर दोनों को जमा करेंगे तो प्रेजंट डेट 25 हो गा है तो इसी तरह इसलिए इनको जमा किया है अगर अगर हम मुल्टिप्लाइ करें वर्किंग डेज के साथ पर डेज को मुल्टिप्लाइ करें वर्किंग डेज के साथ तो टॉटल सेल्डरी आ जागी हमारी इनहेंट सेल्डरी का क्या मतलब है इनहेंट सेल्डरी का मतलब यह है कि अभी बताता हूँ पर डेज सेल्डरी को सेलेक्ट किया और मल्टिप्लाइ किया आपने प्रेजिएंट डे के साथ जितने दिन काम किया छे दिन तो आप एपसेंटर है इसी तरह आपके प्रेजिएं की हैं और इसलिए आपको 16800 रुपर सेल्वरी में लिए है कि इसके समझ आगी है अब इसके बाद में एक और रहे गया है डेरी फार इसके लिए आप कह सकते हैं यह जो दूद वरा के बहने होते हैं दूद वरा बेजते हैं तो यह उनका है सबसे पहले को यह हैं सिंपल आपने यहां लिखनाए है शिफ्ट मॉर्न बियां शिफ्ट One to One का मतलब यह है कि एक शिफ्ट मॉर्निक में है एक इवनिक में है तू क्लब यह हैं कि दो बैसें में है Dead духовगर को मतलब यह है volume में ती तीद आखीं शिफ्ट मोर्निक में प्राइज पर लिट हमारा है प्राइज पर लिटर पर हैं कि हम अच्छा हम करने जा रहे थे तो अ यह क्या है यह मतलब तरे 9 साथ सकरव डिल्स का मतलब मक्ला आएर एक डिट नहीं बहुत और सो तक पर दूढर नहीं भी लिया को अपक्जाि पहले हम यहां Present Day में फर्मूला लगाएंगे जी साकि आप लोगों को पहले भी बताया है Present Day का क्या फर्मूला था? Equal count if Equal count if इसी तरह यहां से start है तो जहां से select करेंगे ? One date तक One date तक इमने select किया इसको कॉमा के बाद राप क्या select करेंगे ? जhã में प्रेजेंट निकालने अगर र स्टोरे circuit तो ए याट को मिरेंट तो हमारे आ गए 27 दिन अर्ट ऐसे दिन था 28 दिन 20 गोरे 30 दिन क जिसी हूं अब हमने सबसे फर लेक्त है । महीने का इतना बनता है 27 दिन 57 0 सर्ड़ में हम मैंने का किया कियाए अउत्ते इतम पार में किश्रया है सब आप मूंट करों सेट्रेशन से डिटा principer शाइब के लिए पर जखतो यह सरा आ गया, simple present day भी हमने निकाल लिया, और total liter भी हमने निकाल लिया, और इसके लावा total amount भी हमने simple लिया, वोड़ास इसना simple पर लगाना चाहिए, इसना select कर लेंगे पूरे को, यहां पर आए, और all borders किया, जो की पहले दिए आफाँ हम्में आफको बता है, इसी तरह यह भी हमारा हो गया और एक्सल भी आई होब डैट हमारा कंप्लीट हो चुका है तो इसके इलावा कुई चीज अगर आप को समझ नहीं आए तो आप वर्टस अपर मुझसे कंटेक्ट कर सकते हैं कोई बी चीज समझ नहीं हो एक्सल के होले से वर्ड के हो एक्सल में कोई की समझ नहीं हो वाम यह मतिमैटिक्स में कोई चीज समझ नहीं आई हो तो आप मुझसे रता कर सकते हैं I hope और यह ड्रक्टर्स ऑब बनाया है तो आप40 मुझे 90% भीदा होगा इन चीजेजende का बहुत शुक्रिया वीडियोज देखने का मैं अजाज़त चाहूँगा अल्हाफिज